गुड इवनिंग गाइस, मैं पूजा आप सभी का स्वागत करती हूँ ram ias में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सब अच्छे होंगे। तो यहाँ पर जो आज हम बात करने वाले हैं वो बौद्ध धर्म से संबंधित जो प्रश्न हैं तो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उन पर आज हम चर्चा करने वाले हैं, उनको सॉल्व करने वाले हैं। तो देख लेते हैं थोड़ा सा इस जो हमारी ये एमसीक्यू के सीरीज है इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये आपकी यूपीएससी, एससी और एमपीपीएससी और बीपीएससी और साथ में आपका आरओए आरओ और इसी के साथ साथ आपके जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं एग्जाम्स में ये बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, स्क्रीन में प्रश्न को रीड करना है और इसका जो आंसर है उस वो आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, यानी कि हमें देखना है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, इसके बारे में हमें देखना है। तो ऑप्शन ए है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, ऑप्शन बी है पाँच सौ अंठावन ईसा पूर्व, ऑप्शन सी है पाँच सौ इकसठ ईसा पूर्व और ऑप्शन डी है पाँच सौ चवालीस ईसा पूर्व। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था ये हमें देखना है। देखिए अगर हम बात करें गौतम बुद्ध के जन्म की तो इनका जो जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। और ये कहाँ पर हुआ था? एक कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी नामक एक स्थान है, वहाँ पर हुआ था। अगर इनके पिता की हम बात करें तो इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो कि हम आगे ये सारी चीज़ें देखेंगे। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और इनकी जो माता थी, माता का नाम माया देवी था, जो कि ये कोली गणराज्य यानी कि कोली वंश से संबंधित थी। तो इनको हम एक एक करके आगे देखेंगे इनके बारे में। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो कब हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। तो इसका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान है, तो वहां पर हुआ। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए है महापरिनिर्वाण, ऑप्शन बी है उनका जन्म, ऑप्शन सी है उनका गृह त्याग और ऑप्शन डी है उनका प्रबोधन। हमें ये देखना है कि बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण जाना जाता है, महाभिनिष्क्रमण देखा जाता है। देखिए, अगर हम बात करें तो इनका जो ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, महापर महापरिनिर्माण। देखिए, महापरिनिर्वाण जो है वो आ, ये उनतीस वर्ष की अवस्था में वर्ष की अवस्था में गृह त्याग देते हैं, घर को छोड़ देते हैं। तो गृह त्यागने की जो घटना होती है तो इसे बौद्ध ग्रंथों में का क्या कहा गया है, महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा इसको दी गई है। तो इसका जो ऑप्शन सी है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, उनका गृह त्याग है, ये उनका गृह त्याग, गृह त्याग जो है वो आ, ये आ, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, महाभिनिष्क्रमण में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है थर्ड नंबर का क्वेश्चन, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? अभी हमने बात करी है गौतम बुद्ध की जो माँ थी वो किस वंश से संबंधित थी? ऑप्शन ए है शाक्य वंश, ऑप्शन बी है माया वंश, ऑप्शन सी है लिच्छवी वंश से और ऑप्शन डी है कोली वंश से। देखिए, अगर हम इनकी माँ की बात करें तो इनकी माता का जो नाम था वो माया देवी था, इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, माया देवी था। और ये किस वंश से संबंधित थी? कोली वंश से, कोली गणराज्य की कन्या थी, ये कोली वंश से संबंधित थी। तो इसका ऑप्शन जो डी है, ऑप्शन जो डी है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर का क्वेश्चन, बुद्ध का जन्म हुआ था, बुद्ध का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए है कहाँ हुआ था ये हमें देखना है। ऑप्शन ए है वैशाली में, ऑप्शन बी है लुम्बिनी में, ऑप्शन सी है कपिलवस्तु में और ऑप्शन डी है पाटलिपुत्र। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था ये हमने अभी बात करी है। तो गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्र के निकट लुम्बिनी नामक एक स्थान है तो वहां पर हुआ था, पाटलिपुत्र, पाटली। तो ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजवंश के अभिलेख से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बिनी शाक्य बुद्ध का जन्म इस था? हमें कहाँ से आ, किस राजवंश के अभिलेख से पता चलता है कि लुम्बिनी जो है, लुम्बिनी शाक्यमुनि का जन्म था? ऑप्शन ए है मौर्य, ऑप्शन बी है शुंग, ऑप्शन सी है सातवाहन और ऑप्शन डी है कुषाण। हमें कहाँ से पता चलता है कि जो किस राजवंश से हमें पता चलता है कि गौतम बुद्ध का जो जन्म वो लुम्बिनी में हुआ था? देखिए, अगर हम बात करें तो मौर्य वंश जो है, मौर्यवंशी शासक थे अशोक, मौर्यवंशी शासक अशोक।
तो अशोक के हमें रुम्मिनदेई अभिलेख से हमें ये सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी हुआ था। इस अभिलेख के अनुसार अशोक राज्याभिषेक के वर्ष बाद यहाँ आता है और उस आ, उस स्थान की पूजा करता है जहाँ शाक्य मुनि का जन्म हुआ था। साथ ही इस अभिलेख में लुम्बिनी के बुद्ध का जन्म स्थल होने के कारण इसे कर छूट प्रदान करने की घोषणा भी यहाँ घोषणा का उल्लेख भी यहाँ पर किया जाता है। तो ऑप्शन जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि मौर्य वंश, मौर्यवंशी शासक अशोक थे। अशोक के रुम्मिनदेई अभिलेख से हमें ये जानकारी मिलती है कि जो बुद्ध हैं, बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी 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 नामक स्थान में हुआ था। आगे हम बात करें इसका जो करेक्ट आंसर ए हो, ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अशोक का अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी हुआ था? कौन सा अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म है वो कहाँ पर लुम्बिनी हुआ था? ऑप्शन ए है बसाण स्तंभ लेख, ऑप्शन बी है निगाली सागर स्तंभ लेख और ऑप्शन सी है रामपुरवा स्तंभ लेख और ऑप्शन डी है स्तंभ लेख। अभी हमने इस आ, इसके बारे में बात करी है कि जो मौर्यवंशी शासक जो अशोक थे, अशोक के रुम्मिनदेई स्तंभ लेख से हमें ये जानकारी मिलती है कि अशोक सॉरी बौद्ध बुद्ध का जन्म जो है वो कहाँ पर हुआ था, लुम्बिनी हुआ था। तो इसका ऑप्शन जो डी है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है लुम्बिनी और ऑप्शन बी है बोध गया में, ऑप्शन सी है कुशीनगर में और ऑप्शन डी है कपिलवस्तु। महात्मा बुद्ध का पर, महापरिनिर्वाण कहाँ पर हुआ था? देखिए अगर हम इसकी बात करें तो बौद्ध धर्म का प्रचार करते हुए महात्मा बुद्ध मल्लों की राजधानी पावा पहुंचे थे। ये पावा पहुंचे थे और पावा पहुंच कर के वे चुंद नामक एक व्यक्ति था, चुंद नामक एक लोहार की वहां पर अम्र वाटिका में रुकते हैं ये। तो वहां पर बुद्ध को सूकर माधव खाने खाने को दिया जाता है जहां पर ये रुकते हैं। इससे उन्हें रक्तासी जैसे ही इनको एक मांस के एक खाने के लिए दिया जाता है तो उसको खाने के बाद वहाँ पर इनकी तबीयत काफ़ी बिगड़ने लगती है। वहाँ पर इन्हें रक्तासी रक्ता अतिसार हो जाता है और वहाँ पर इनकी भयानक पीड़ा भी उत्पन्न होती है। इस वेदना के बाद वे कुशीनारा मल्ल मल्ल गणराज्य की राजधानी पहुँचते हैं और यहीं पर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व अस्सी वर्ष की में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व।
और 80 वर्ष की अवस्था में यहाँ पर इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इनकी जो बौद्ध ग्रंथों में ये जो जब इनकी मृत्यु होती है तो बौद्ध ग्रंथों में इसे महापरिनिर्वाण की संज्ञा दी गई है। इसका जो ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुशीनगर कुशीनगर यानी कि बौद्ध धर्म का प्रचार करते हुए महात्मा बुद्ध कहाँ पहुँचे थे? मल्लों की राजधानी पावा पहुँचे थे, जहाँ पर ये एक चुंद नामक व्यक्ति के यहाँ पर रुकते हैं, लोहार यहाँ पर रुकते हैं, वहाँ पर इनकी डेथ हो जाती है। इसका जो ऑप्शन सी है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा खुशी। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया? गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त प्राप्त किया था? ऑप्शन ए है कुशीनगर में, ऑप्शन बी है श्रावस्ती में, ऑप्शन सी है लुम्बिनी में और ऑप्शन डी है सारनाथ। अभी हमने ये बात करी है कि गौतम बुद्ध का जो जब गौतम बुद्ध की जो मृत्यु वो कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में हुई थी। तो ऑप्शन ए जो है कुशीनारा, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? ऑप्शन ए है मल्लों के, ऑप्शन बी है लिच्छवियों के। ये इसका जो ऑप्शन है थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है। ऑप्शन बी है लिच्छवी के, ऑप्शन सी है शाक्यों के और ऑप्शन डी है पालों के। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो है वो किसके गणतंत्र में हुआ था? तो ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मल्लों के गणराज्य में महात्मा बुद्ध का जो महापरिनिर्वाण है हुआ था। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, अभी हमने इनके बारे में डिटेल में देखा है कि जो बुद्ध हैं वो उन, उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई, कैसे कहाँ पर ये ठहरे हुए थे, कहाँ पर इन्होंने भोजन किया हुआ था जिस तबीयत काफ़ी बिगड़ने लगी, ये सारी चीज़ें अभी हमने बात करी हैं। तो ऑप्शन ए है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो महात्मा बुद्ध मल्लों की राजधानी थे, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें टेन नंबर का, महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित, महापरिनिर्वाण मंदिर जो है वो कहाँ पर अवस्थित, कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए है कुशीनगर में, ऑप्शन बी है सारनाथ में, ऑप्शन सी है बोध गया में, ऑप्शन डी श्रावस्ती। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित? अगर देखिए हम इसकी बात करें तो महापरिनिर्वाण मंदिर जो है वो कुशीनगर में, जो कि उत्तर प्रदेश पड़ता है, तो उत्तर प्रदेश के कुशीनगर जिले में स्थित मंदिर स्थापित भगवान बुद्ध की है। अठारह ईस्वी में इसे उत्खनन के द्वारा प्राप्त किया गया था। महापरिनिर्वाण विश्व बौद्ध धर्म के सबसे पवित्र मंदिरों में से एक माना जाता है। तो ऑप्शन ए जो है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कि अगर यहाँ पर प्रश्न आ जाता है कि महापरिनिर्वाण मंदिर पर अवस्थित है, ये तो उत्तर में है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है और इसकी खोज अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में इसकी खोज की गई थी। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कुशीनगर में। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में किनका संबंध बुद्ध के जीवन से था? एक जो है अवंती, दूसरा जो है गंधार, तीसरा जो है कोसल और चौथा जो है मगध। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके हमें सही है। तो ऑप्शन ए है एक, दो और तीन, ऑप्शन बी है दो और चार, ऑप्शन सी है तीन और चार और ऑप्शन डी है एक, तीन और चार। हमें ये देखना है कि निम्नलिखित राज्यों में से किनका संबंध बुद्ध के जीवन था। देखिए, अगर हम ऑप्शन सी की बात करें, ऑप्शन सी यानी कि तीन और चार जो है ये कोसल और मगध है। कोसल और मगध जो है ये महाजनपदों का संबंध बुद्ध के जीवन से था और गौतम बुद्ध ने अपनी शिक्षा जो है, शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए मगध, कोसल दोनों राज्यों में भ्रमण किए थे। तो इसका जो ऑप्शन सी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन और चार, यानी कि कोसल और मगध, कोसल और मगध, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है ट्वेल्थ नंबर का, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में कौन कौन था? गौतम बुद्ध के द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला व्यक्ति जो था वो अंतिम व्यक्ति कौन था? ऑप्शन ए है आनंद, ऑप्शन बी है सारिपुत्र और ऑप्शन सी है मुगलान, ऑप्शन डी है सुभद्र। देखिए, अगर हम इसकी बात करते हैं, सुभद्र की अगर हम बात करें तो अपने जीवन के अंतिम वर्ष में जो गौतम बुद्ध हैं वो अपने शिष्य चुंद के यहाँ पावा पहुँचते हैं और यहीं पर इनकी जो मृत्यु हो जाती है। यहाँ सुकर माधव भोज सामग्री खाने से यहाँ पर इन्हें अतिसार हो जाता है। अभी हमने ये बात करी है, यहाँ पर ये काफ़ी बीमार हो जाते हैं, अतिसार हो जाता है। फिर ये पावा से कुशीनगर चले जाते हैं और यहीं पर एक सुभद्र नामक एक व्यक्ति है, सुभद्र को ये अपना अंतिम उपदेश देते हैं। तो ऑप्शन डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा सुभद्र। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाना किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन है? वही प्रश्न है। इसका ऑप्शन जो है डी था, ये सुभद्र जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से अंतिम व्यक्ति जो था वो कौन था? अभी हम बात करी है तो यहाँ पर जो ऑप्शन डी है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। गौतम बुद्ध जो है वो सुभद्र को जो अंतिम उपदेश है वो सुभद्र को देते नगर चले जाते हैं, वहाँ पर ये सुभद्र को, ये सुभद्र यानी कि डी ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा कहाँ बिताई? बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा कहाँ बिताई थी? ऑप्शन ए है श्रावस्ती, ऑप्शन बी है वैशाली में, ऑप्शन सी है कुशीनगर में और ऑप्शन डी है हमें ये देखना है कि बुद्ध की जो अ, अपने जीवन अंतिम वर्षा जो वो उन्होंने कहाँ पर बिताई थी। देखिए, अगर हम इसकी बात करें तो महापरिनिर्वाण सूक्त से के जीवन के विविध आयामों काल का निर्धारण किया जाता है, जिसके अनुसार बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा जो है वो वैशाली में बिताई थी। तो ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी वैशाली बुद्ध की जो अंतिम वर्षा है, अपने जीवन की अंतिम वर्षा जो है वो उन्होंने कहाँ पर बिताई थी? वैशाली में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत निर्माण की अवधारणा की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? देखते हैं, ऑप्शन ए है तृष्णा रूपी अग्नि का शमन, ऑप्शन बी है स्वयं की पूर्णता अस्तित्व, ऑप्शन सी है परमानंद, ऑप्शन डी है धारणातीत मानसिक अवस्था। देखिए, अगर हम इसकी बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत निर्माण की अवधारणा की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? अगर हम इसकी बात करते हैं, ऑप्शन ए जो है वो तृष्णा रूपी अग्नि, जो इसका तृष्णा रूपी अग्नि है, तृष्णा रूपी अग्नि का शमन, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, अगर हम इसकी बात करते हैं तो बुद्ध ने निर्माण को मन की उस परम शांति के रूप में वर्णित किया है जो तृष्णा, क्रोध और दूसरी विषाद, विषादकारी मना से परे है। ऑप्शन ए जो है तृष्णा रूपी अग्नि का शमन, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, अलार कलाम कौन थे? अलार कलाम कौन थे? ऑप्शन ए है बुद्ध के एक शिष्य, ऑप्शन बी है एक प्रतिष्ठित बौद्ध भिक्षु थे, ऑप्शन सी है बुद्धकालीन एक शासक थे और ऑप्शन डी है बुद्ध के एक गुरु।
अलार कलाम जो थे वो कौन थे बुद्ध के? तो देखिए, अगर हम इसकी बात करें तो महाभिनिष्क्रमण के बाद ज्ञान की खोज में महात्मा बुद्ध अलार कलाम के आश्रम में पहुँचते वहाँ पर उनसे ये दीक्षा लेते हैं। कलाम के आश्रम में तपस्या करते हैं और इससे बुद्ध संतुष्ट होते हैं। अलार कलाम सांख्य दर्शन के आचार्य थे। यहाँ पर अपनी साधना शक्ति के लिए विख्यात, जो अलार कलाम है, ये अपनी साधना शक्ति के लिए विख्यात होते हैं। ऑप्शन डी जो है, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि अलार कलाम जो है, वो कौन थे? बुद्ध गुरु। ऑप्शन डी का करेक्ट आंसर। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन किस, सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन किसने किया था? ऑप्शन ए है महावीर ने, ऑप्शन बी है शंकराचार्य ने, और ऑप्शन सी है महात्मा बुद्ध ने, और ऑप्शन डी है गुरु नानक ने। सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन जो है वो किसने किया था? देखिए, अगर हम यहाँ पर बात करें सारनाथ में जो अपना प्रथम प्रवचन है वो महात्मा बुद्ध ने किया था। ऑप्शन सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, ग्रंथों में उल्लिखित धर्म चक्र प्रवर्तन है। ग्रंथों में लिखित धर्म चक्र प्रवर्तन है, उनका का दर्शन यानी कि बुद्ध का दर्शन। बी जो है सारनाथ में दिया गया उनका उपदेश। सी जो है उनके धार्मिक आदर्श बौद्ध और डी जो है वो बौद्ध अनु तो यहाँ पर अगर हम बात करें ग्रंथों में उल्लिखित जो धर्मचक्र प्रवर्तन है वो क्या है, उनका दर्शन है। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे, कहाँ पर दिए थे? ऑप्शन ए है वैशाली में, ऑप्शन बी है श्रावस्ती में, ऑप्शन सी है कौशाम्बी में और ऑप्शन डी है राजगृह। अगर हम इसकी बात करें तो बुद्ध ने सर्वाधिक जो उपदेश हैं वो श्रावस्ती में दिए थे। देखिए, बुद्ध जो है वो सबसे अधिक शिष्य, बुद्ध के जो सबसे अधिक शिष्य वो कौशल राज्य में है, होते हैं। यहाँ की राजधानी श्रावस्ती में ही ये सर्वाधिक ऑप्शन बी जो है ये श्रावस्ती करेक्ट आंसर। आगे हम बात करें, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? बुद्ध जो है वो कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? ऑप्शन ए है शतानीक, ऑप्शन बी है उदयन, ऑप्शन सी है बोधि और ऑप्शन डी है।
बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए हुए थे? देखिए, अगर हम यहाँ पर बात करें तो महात्मा बुद्ध वत्स राज उदयन के शासन कौशाम्बी आए हुए थे। वहाँ उन्होंने नौमा विश्राम करते हैं। उदयन ने पिंडोला भारद्वाज के प्रभाव से बौद्ध बनने के बाद घोषाराम बिहार भिक्षु को दान देते हैं। तो ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि बुद्ध जो है वो किसके राज्यकाल में कौशाम्बी आते हैं, उदयन के शासनकाल में कौशाम्बी आते हैं। तो आज का सेशन जो है वो हम यहीं तक रखते हैं, आगे हम बात करेंगे अगले लेक्चर में। तो सभी को बाय बाय, थैंक यू.